हेलो दोस्तों, नोटिफाई Knowledge में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP पंचायत सहायक रिक्रूटमेंट 2021। अभी अभी उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ये UP पंचायत सहायक रिक्रूटमेंट भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें अट्ठावन हज़ार एक सौ नवासी पोस्ट के लिए आवेदन किए जाएंगे। ठीक है, और इसमें जो योग्यता रखी गई है दसवीं और बारहवीं पास रखी गई है। इसमें पेपर नहीं होगा, आपको मेरिट के आधार पर आपको चयनित किया जाएगा। ओके, तो इस वीडियो में हम आपको सारी जानकारी बताएंगे कि आपको आरक्षण कैसे मिलेगा और आपकी सैलरी कितनी होगी, आपका जो जॉब होगा वो कितने साल के लिए होगा। ठीक है, ठीक है, तो आपको इस वीडियो में आपके लिए जो भी जानकारियां हैं, महत्वपूर्ण जानकारियां आपको इस वीडियो में प्रोवाइड की जाएंगी और आप स्टेप बाय स्टेप पूरी वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा। ओके, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके, तो चलिए देख लेते हैं नोटिफिकेशन जो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जारी किया गया है। ओके ओके फ्रेंड्स, तो जो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जारी किया गया है नोटिफिकेशन, उसको हम जो मेन मेन इम्पॉर्टेंट पॉइंट है उसी को आपको बताएंगे। ओके, तो चलिए इसको हम अच्छे से देख लेते हैं। ओके, देखिए, तो इसमें कहा गया है कि उत्तर प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्र में नौकरी तलाश कर रहे युवाओं के लिए बड़ी खबर है। योगी सरकार रोजगार को लेकर गतिशील हो गई है। उत्तर प्रदेश सरकार अट्ठावन हज़ार एक सौ नवासी ग्राम पंचायतों में पंचायत ग्राम पंचायत सहायक, अकाउंटेंट कम डाटा एंट्री और ऑपरेटर की नियुक्ति करने जा रही है। ओके, प्रत्येक ग्राम पंचायत पर एक पंचायत सदस्य सहायक तैनात होंगे। दसवीं और बारहवीं के अंकों के आधार पर मेरिट के जरिए, ओके, जो मेरिट के जरिए यह भर्ती होगी। अभ्यर्थी उसी ग्राम, ओके, अभ्यर्थी उसी ग्राम पंचायत का निवासी होना चाहिए। अट्ठारह से चालीस वर्ष की आयु के लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। पंचायत सहायक, ओके, जो पंचायत सहायक होंगे एक साल की संविदा पर रखे जाएंगे। ओके, उन्हें छः हज़ार रुपये मासिक मानदेय मिलेगा। ठीक है, चलते हैं आगे। यहाँ लिखा गया है कि उत्तर प्रदेश के पंचायती राज मंत्री भूपेंद्र चौधरी ने सोमवार को पत्रकारों को बताया कि पंचायत सहायकों की नियुक्ति ग्राम पंचायत स्तर पर की जाएगी। पंचायत प्रधान अपने अपने परिवार और रिश्तेदार को इसमें नहीं रख पाएंगे। ठीक है, साथ ही पंचायत चुनाव में ग्राम पंचायत जिस श्रेणी में आरक्षित होगी उसी श्रेणी के सहायक का चयन किया जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट है, क्या कहा गया कि पंचायत चुनाव में ग्राम प्रधान, ओके, यानी ग्राम प्रधान जिस श्रेणी में आरक्षित होगी उसी श्रेणी के सहायक का चयन किया जाएगा। ओके, यानी कि जिस पंचायतों के प्रधान पद अनुसूचित जाति के हैं वहां अनुसूचित जाति का ही सहायक नियुक्त किया जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट। ओके, आवेदन पत्र सादे कागज पर ग्राम पंचायत या संबंधित विकास खंड या जिला पंचायत राज्य अधिकारी कार्यालय में जमा करने होंगे। इसमें शैक्षिक अर्हता, आयु, जाति संबंधित प्रमाण पत्र लगाना होगा। यानी जो आप आवेदन आ, आपके विकास खंड या फिर जिला पंचायत जहाँ पे भी आपको जमा करना है आप जमा करेंगे, वहाँ पे आपके हाई स्कूल, इंटर, आपकी आयु, आपके निवास प्रमाण पत्र, आपके जाति प्रमाण पत्र, ओके, तो ये सब उसमें आपको संलग्न करके आपको जमा करना होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्या कहा गया है, लिखा गया है कि ग्राम पंचायत की प्रशासनिक समिति हाई स्कूल व इंटर के अंकों के प्रतिशत के आधार पर पंचायत सहायक के चयन के लिए पात्रता सूची तैयार करेगी। सबसे अधिक अंक पाने वाले अभ्यर्थी का चयन किया जाएगा। चयनित अभ्यर्थी का पूर्ण विवरण जिलाधिकारी की अध्यक्षता में गठित समिति के पास भेजा जाएगा। अभ्यर्थी की पात्रता का परीक्षण कर समिति नियुक्ति के लिए संस्तुति कर देगी। यदि ग्राम पंचायत द्वारा चयनित अभ्यर्थी का निर्धारण योग्यता नहीं रखता है तो डीएम की समिति ग्राम पंचायत से दूसरे अभ्यर्थी के चयन के लिए कहेगी। ओके, आगे क्या कहा गया है कि एक साल की होगी संविदा, जो आपको ये नौकरी मिलेगी वो ओनली एक साल के लिए होगी। ओके, पंचायत सहायक की संविदा एक वर्ष के लिए होगी। यदि सेवाएँ संतोषजनक पाई जाती है तो ग्राम सभा की खुली बैठक में विचार कर उसकी संविदा एक एक वर्ष करके दो वर्ष बढ़ाई जा सकती है। वहीं पंचायत सहायक का कार्य व आचरण संतोषजनक न होने की दशा में उनके विरुद्ध कार्रवाई ग्राम पंचायत कर सकती है। एक माह के नोटिस पर इन्हें हटाया भी जा सकता है। इनमें आवेदन के लिए न्यूनतम आयु एक जुलाई को 18 वर्ष या अधिकतम 40 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। एस सी, एस टी व ओबीसी के अभ्यर्थियों को पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी। चयनित पंचायत सहायकों को सरकार को दो माह का प्रशिक्षण प्रदान करेगी। यानी कि जो लोग भी 18 से 40 वर्ष के बीच में हैं वो लोग इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हैं। ओके, और अगर जो लोग भी एस सी, एस टी और ओबीसी के हैं इनको पाँच साल की एक्स्ट्रा छूट दी जाएगी। ओके, और जो लोग भी चयन होंगे उनको दो माह का आ, सिखाया जाएगा और बतलाया जाएगा, यानी उनको प्रशिक्षण दिया जाएगा। ठीक है, आगे क्या कहा गया है कि कोरोना से मृत्यु होने पर पारिवारिक जनों को मिलेगा लाभ। ये सबसे इंपॉर्टेंट और भी है कि ग्राम पंचायत में यदि किसी की कोरोना से मृत्यु हो गई है तो उनके परिवार से जैसे पत्नी या पति, पुत्र, अविवाहित पुत्री, विधवा पुत्री, विधवा माता, ओके, अविवाहित भाई, अविवाहित बहन को सबसे पहले चयनित किया जाएगा। यदि आरक्षण श्रेणी का ग्राम पंचायत है और मृतकों के परिजन उस आरक्षण श्रेणी को पूरा करते हैं, साथ ही वे इंटरमीडिएट पास हैं तो उनका चयन कर लिया जाएगा। सामान्य श्रेणी की ग्राम पंचायत में कोरोना से मृत्यु का लाभ सामान्य श्रेणी के परिवारों को ही दिया जाएगा। यदि एक से अधिक आवेदन इस श्रेणी में आते हैं तो मेरिट के आधार पर चयन किया जाएगा। ठीक है, तो इसमें फ्रेंड का इसमें क्या कहा गया है कि अगर जिन भी परिवारों में किसी की कोरोना से मृत्यु हो गई है तो उनको सबसे पहले अर्हताएँ दी जाएंगी। यानी कि अगर मान लीजिए कि एक गाँव में आ, किसी की कोरोना से मृत्यु हो गई है तो उनको मेरिट के आधार पर न चयन करके उनको डायरेक्ट, मतलब उनको बस वो इंटर पास रहे तो उनका चयन हो जाएगा। लेकिन अगर एक ही गांव में एक से अधिक यानी दो तीन दो से तीन चार पाँच परिवार में कोरोना से मृत्यु हुई है तो उन पांचों परिवारों को मिला के उनके इंटर का मतलब अंक देखा जाएगा और उनमें से जिन लोगों का भी अंक ज़्यादा रहेगा उनको मतलब ये जॉब दिया जाएगा। ओके, चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, ठीक है। पंचायत सहायकों की समय सारणी। पंचायत सहायक के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित करने की सूचना जारी करना 30 जुलाई से 1 अगस्त तक। ओके, आवेदन पत्र जमा करने की अवधि 2 अगस्त से 17 अगस्त तक है, यानी आपको ये जो फॉर्म है 2 अगस्त से 17 अगस्त के बीच में आपको ये फॉर्म को जमा कर देना है। जमा आवेदन पत्रों को ग्राम पंचायतों को उपलब्ध कराना 18 अगस्त से 23 अगस्त तक है। मेरिट लिस्ट तैयार करना 24 अगस्त से 31 अगस्त। डीएम की अध्यक्षता में गठित समिति द्वारा पर प्रशिक्षण परीक्षण 1 सितंबर से 7 सितंबर तक। ओके, और ग्राम पंचायत द्वारा नियुक्ति पत्र जारी करना 8 सितंबर से 10 सितंबर तक है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट। इसमें क्या कहा गया है कि ग्राम सचिवालय की साज सज्जा व कंप्यूटर के लिए मिलेंगे 1.75 लाख। ठीक है, यानी प्रत्येक ग्राम पंचायत में बन रहे ग्राम सचिवालय की साज सज्जा, फर्नीचर व कंप्यूटर खरीद के लिए 1.75 लाख रुपए मिलेंगे। फर्नीचर, कंप्यूटर व अन्य उपकरणों की खरीद ग्राम पंचायत अपने स्तर से करेगी। ठीक है, कार्यालय में इंटरनेट की व्यवस्था भी ग्राम पंचायत करेगी। आवश्यकता अनुसार डोंगल की खरीद भी उन्हें ही करनी है। ग्राम सचिवालयों में जन सेवा केंद्र की स्थापना भी की जाएगी। बीसी, बीसी सखी के लिए भी ग्राम सचिवालय में बैठक की व्यवस्था की जाएगी। अपर मुख्य सचिव पंचायती मनोज, मनोज कुमार सिंह ने, ओके, मनोज कुमार सिंह ने बताया है कि प्रत्येक ग्राम सचिवालय में 25 कुर्सियां, 3 ऑफिस या कंप्यूटर मेज, 2 स्टील की अलमारी, सोलर पैनल, बैटरी इन्वर्टर, 2 दरी, 3 पंखे, desktop computer, UPS, printer, webcam के अलावा एक सीसीटीवी कैमरा स्वीकृत किया गया है। इसमें कुल 1.75 लाख रुपए खर्च होंगे। ठीक है, तो ये आपको जितने भी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट थे हमने इस वीडियो में आपको बता दिया है। ओके, अगर आपके आपके मन में कोई शंका है, अगर आप कुछ और पूछना चाहते हैं तो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो आप इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.